नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि जब से कोरोना वायरस का दौर शुरू हुआ है तभी से लगातार क्रिकेट प्रेमी अपने घर पर ही बैठकर सिर्फ और सिर्फ टेलीविज़न के माध्यम से टीवी देख सकते हैं। अगर बात होती है ग्राउंड में जाने की तो दर्शक नहीं पहुंच पाते और अगर जाते भी हैं तो दर्शकों की क्षमता बेहद ही कम होती है। लेकिन इसी बीच एक अच्छी खबर आ रही है, लॉर्ड्स में होने वाले वनडे मैच में सौ प्रतिशत दर्शकों को मिलेगी स्टेडियम में एंट्री। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। ब्रिटेन सरकार के इवेंट रिसर्च प्रोग्राम में लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड को शामिल कर लिया गया है। इसके तहत अब इंग्लैंड और पाकिस्तान के बीच 10 जुलाई को लॉर्ड्स में दूसरे वनडे में 100% दर्शक मैच देखने स्टेडियम पहुंच सकेंगे। लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड की आधिकारिक वेबसाइट पर जारी एक बयान में कहा गया है कि हम मैच की व्यवस्था पर पब्लिक हेल्थ इंग्लैंड और हमारे स्थानीय सुरक्षा सलाहकार समूह के साथ परामर्श कर रहे हैं और हमें इस बात की पुष्टि करने में प्रसन्नता हो रही है कि हमें इस मैच के लिए 100% बैठने की क्षमता पर काम करने की अनुमति दे दी गई है। इसका अर्थ है कि स्टेडियम में 100% दर्शक को आने की अनुमति हो। इस दौरान कुछ नियम भी बनाए गए हैं जिनका दर्शकों को स्टेडियम में आने से पहले पालन करना होगा। 11 वर्ष से अधिक उम्र वालों को नेगेटिव पीसीआर परीक्षा परिणाम दिखाना होगा। इसके साथ ही 180 दिनों के बीच लगे टीकाकरण का प्रमाण देकर भी स्टेडियम में प्रवेश की अनुमति मिल सकेगी। हालांकि मैदान में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन जैसा नियम नहीं होगा। हालांकि बार और भोजन के आउटलेट का उपयोग करते समय, जमीन के चारों ओर घूमते समय mask on move face covering पहनना आवश्यक होगा। तो साफ है कि दर्शकों के लिए इससे बड़ी खुशखबरी हो नहीं सकती कि दर्शक एक बार फिर से मैच देखने जा पाएंगे, लेकिन इसके लिए तमाम टर्म्स कंडीशन को फॉलो करना होगा। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।